कि यह गाइस वेलकम बैक मैं यूट्वीब चैन सत्तम रॉनी दोस्तों कैसे आप सवेलो आशा करता हूं आप सवेलो अच्छे होंगे तो आज क्या वीडियो आपके लिए फिर से लेके आए एक नई विमंग नहीं तरह के साथ आशा करता हूं आपको हमेशा की तरह दोस्तों पसंद आएगा तो जैसा कि आपको फता है वीऊ जांसी कोई भी उनिवेसि니다 रिगारज ऑपडेट होती है तो मैं आपको सब्से हैं यहां सबस्ते पहले आपको सबसे और मैं दोस्तों आफ सपोर्ट बरसाती हैं दोस्तों रैली दोस्तों बहुत अच्छा लगता है मेरा हिर्दा एकदम गड़न का डंग हो जाता है दोस्तों कसम से दोस्तों इसके लिए बहुत ज़या बड़ा प्राइमरी की स्कूल की तो दोस्तों एक से लेके आड़ तक स्कूल तो खुल नहीं वाले नहीं है उसके बाद 9 से लेके 12 तक जो कक्छा है वह भी अभी नहीं चलेंगी दोस्तों अभी आपको मैं लाइब यूडियो देखांगो उसमें आपको सब पता पड़ा जाएगा और किस टाइब की इनफॉर्मेंसन बहुत से यूटूबर दे रहा हैं कि स्कूल कॉलेज खोलेंगे स्कूल कॉलेज खोलेंगे बट दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है आपको लाइब नहीं दिखाते हैं दोस्तों किस टाइब का इस भी तो आशिक रूप से स्कूल खोलने पर अब स किसीजर जारी कर दिया गया है शर्तों के साथ अब स्कूल खोले जा सकते हैं कि सितंबर की तारीक हम पहले ही लगातार बता रहे हैं नौवी से बारहमी के शातर लेकिन इसकी कोई रेगिलर पढ़ाई नहीं होने जा रही है जिन चातरों को दिक्कत है या जो चातर जाना च चाते हैं सुएच्छा से और अध्यापकों से कुछ सीखना चाते हैं जानना चाते हैं उनके लिए ये स्कूल अब खुलेंगे पचास वी सद स्टाफ का पहले ही ओर्डर आ चुका है तो स्कूल जाकर सिर्फ टीचर से वो सला लेने की इन चातरों को इजाजत होगी भीड स बचने के लिए अलग अलग समय पर बुलाए गए हैं चातर शरत शर्मा हमारे सेयोगी हमारे साथ जोड़ रहे हैं शरत जो ये एसोपी जारी की गई है नौवी से बारवी के चातरों के लिए और इस स्वेचिक आधार रखा गया आपसे समझना चाहेंगे कि हम जानते हैं क तमाम क्लासे जो हैं वो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये हो रही है टीचर्स के लगाता संपर्क में है स्टूडेंट्स ऐसे में फिलहाल इसकी जरूरत क्यों महसूस हुई बड़ी क्लासे हैं उनके बच्चों जो बच्चे हैं उनको जो पढ़ाई होती है जो फिजिकल पढ़ाई होती है टीचर सामने बैटके पढ़ाते हैं उसकी जरूरत होती है तो केंदर सरकार एक तरह से करिये रही है कि क्योंकि करड़ों बच्चों का मामला है सेंसिटिव म होगी हालाकि ये बास सही है कि किसी को जबर्दस्ती नहीं होगी लेकिन इसके जरीये के एक्सपेरिमेंट करके देखा जा रहा है कि क्या स्कूल जो है वो खोले आ सकते हैं अगर संक्रमन होता है तो वह कितने बच्चे होंगे अगर कोई स्टूडेंट जाना चाहरा उसके लि देखिए एसोपी में ऐसा कुछ नहीं लिखा है कि मैक्सिम कितने बच्चे हो सकते हैं लेकिन हाँ ये जरू लिखा है कि जो सिटिंग अरेंजमेंट हो या जो असेमली या जो लाइन लगती है उनमें जो है आपको डिंस्टेंज मेंटेन करना है आप उसका मतलब यह मान ल लिखता है कतार बनाने के लिए कहा गया क्योंकि स्कूलों में जो बच्चे चलते हैं अगर मॉर्णिंग असेमली होती है तो बच्चे कतार बनाके चलते हैं लाइन लगती है तो ये भी कहा गया है कि आप मार्क लगाईए जहां पर बच्चे खड़े हों तो कोई नमबर्स बच्चों पर अगर छोड़ दिया तो वो तोड़ा मुश्किल हो जाएगा शुक्रिया शड़त इस पूरी जानकारी के लिए आप नजर बनाया रखिए हम अपडेट्स के लिए आपका रुक करते हैं